हेलो गाइज, एक बार फिर से आप सभी का unique online portal में स्वागत है। गाइज BSEB यानी कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड ने 10th और 12th का exam date यानी कि time table जारी कर दिया है। गाइज अगर आप मैट्रिक या इंटर का आप स्टूडेंट हो तो आप इस वीडियो का एंड तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं exam time table को रिवील करने वाला हूँ, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपका कौन सा सब्जेक्ट किस डेट को होगा और कितने शिफ्ट में एग्जाम होगा। सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए गाइज वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं BSEB 10th 12th time table 2022 exam date details यहाँ पे दिया हुआ है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं जो क्लास यहाँ पे है मैट्रिक और इंटर का यहाँ पे है। उसके बाद सेशन देख सकते हैं गाइज यहाँ पे 21 22 है। उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लास 10th exam date यानी कि गाइज यहाँ पे मैट्रिक का जो exam date है वो 17 फरवरी से 17 फरवरी 2022 टू 24 फरवरी 2022 तक है। यानी कि मैट्रिक का एग्जाम 10th का एग्जाम जो है वो 17 फरवरी 2022 से लेकर के 24 फरवरी 2022 तक चलेगा। यानी कि मैट्रिक का लास्ट एग्जाम 24 फरवरी को है। उसके बाद गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में class twelfth class twelfth exam date यानी कि जो इंटर का जो exam date है वो यहाँ पे दिया हुआ है फर्स्ट फरवरी 2022 टू 14 फरवरी 2022 तक है। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट फरवरी को जो है इंटर का जो है पहला पेपर का एग्जाम होगा। उसके बाद ये एग्जाम चलेगा 14 फरवरी तक, यानी कि 14 फरवरी को इंटर का लास्ट एग्जाम होगा। गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जाम टाइमिंग यहाँ पे दिया हुआ फर्स्ट शिफ्ट यानी कि पहला शिफ्ट में जिसका जिस भी अभ्यर्थी का एग्जाम होगा उसका यहाँ पे time table दिया हुआ है साढ़े नौ बजे से यहाँ पे बारह पैंतालीस तक उसका एग्जाम चलेगा। सेकेंड शिफ्ट में सेकेंड शिफ्ट में जिस भी अभ्यर्थी का यहाँ पे एग्जाम होगा उसका यहाँ पे एग्जाम टाइम दिया हुआ है एक पैंतालीस दोपहर से पाँच बजे शाम तक उसका पेपर चलेगा, जिस भी कैंडिडेट का एग्जाम सेकंड शिफ्ट में होगा। गाइज उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रैक्टिकल डेट भी यहाँ पे दिया हुआ है इस कॉलम में। गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रैक्टिकल डेट दिया हुआ है। उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है बिहार बोर्ड की तरफ से जारी किया गया है। इसका जो डेट है जारी करने का वो जो है 20 नवंबर को गाइज ये जारी किया गया है। तो चलिए गाइज अब मैं यहाँ पे time table रिवील कर लेता हूँ। गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं बिहार विद्यालय समिति यहाँ पे मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2022 का है ये। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एग्जाम शेड्यूल जारी, यानी कि गाइज ये जो है यानी कि ये जो गाइज है ये एग्जाम शेड्यूल यानी कि time table का ये पीडीएफ है। गाइज इस पीडीएफ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप टाइम exam time table का पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इस पीडीएफ का लिंक दे दूंगा। जैसे ही गाइज आप pdf link पे क्लिक कीजिएगा पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा की तिथि गाइज यहाँ पे दिया हुआ जो सत्रह दो दो हजार बाईस यानी कि गुरुवार को पहला पेपर होगा मैट्रिक का। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद ये प्रथम पाली यानी कि फर्स्ट शिफ्ट यहाँ पे दिया हुआ है और उसके बाद फर्स्ट शिफ्ट में यानी कि जो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर होगा वो साढ़े नौ बजे से स्टार्ट होगा और अपराह्न यानी कि दोपहर के 12:45 बजे तक ये चलेगा और फर्स्ट शिफ्ट में गणित का पेपर होगा। उसी तरह से द्वितीय पाली का एग्जाम गाइज यानी कि सेकंड शिफ्ट का एग्जाम गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो अपराह्न एक पैंतालीस से स्टार्ट होगा और शाम के पाँच बजे तक चलेगा। इसमें सेकंड शिफ्ट में भी गणित का ही पेपर है। उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसके बाद जो है मैट्रिक का जो सेकेंड एग्जाम होगा यानी कि सेकेंड पेपर होगा वो होगा अठारह दो दो हज़ार बाईस को, यानी कि गाइज अठारह तारीख दो फरवरी 2022 को शुक्रवार को गाइज आपका सेकंड पेपर होगा। उसमें गाइज आप देख सकते हैं सेकंड पेपर जो होगा वो विज्ञान का होगा, जो पेपर साढ़े नौ बजे से स्टार्ट होगा और बारह बज के पंद्रह बजे तक ही चलेगा। और उसके बाद इसी तरह से गाइज आप सेकंड पाली में यहाँ पे आप देख सकते हैं, मतलब सेकंड सिटिंग में जो इसका गाइज है वो भी विज्ञान का ही पेपर होगा और इसका time table यहाँ पे गाइज आप देख सकते हैं एक पैंतालीस से ये पेपर स्टार्ट होगा और चार तीस पे ही ये पेपर खत्म हो जाएगा। थर्ड एग्जाम आपका होगा वो होगा उन्नीस दो दो हज़ार बाईस को, यानी कि उन्नीस तारीख दूसरा महीना दो हज़ार बाईस को, यानी कि दिन होगा उस दिन शनिवार, और आपका पेपर होगा सामाजिक विज्ञान का, जिस पेपर का time table यानी कि पहला शिफ्ट में गाइज है वो है साढ़े नौ बजे से आपका पेपर स्टार्ट होगा और दोपहर के बारह बज के पंद्रह मिनट तक चलेगा। उसी तरह से गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं द्वितीय पाली यानी कि सेकंड सिटिंग में भी गाइज यहाँ पे सब्जेक्ट सेम रहेगा, सामाजिक विज्ञान का ही रहेगा और इसका time table गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एक पैंतालीस से स्टार्ट होगा और ये शाम के साढ़े चार बजे तक चलेगा। उसके बाद गाइज आपका जो चौथा पेपर होगा वो होगा इक्कीस दो दो हज़ार बाईस को, यानी कि फरवरी में इक्कीस तारीख को आपका पेपर होगा, दिन होगा सोमवार का। और गाइज यहाँ पे जो प्रथम शिफ्ट में यानी कि फर्स्ट शिफ्ट में जो आपका पेपर होगा वो होगा अंग्रेजी यानी कि यहाँ पे सामान्य। उसके बाद उसका time table गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं वो सुबह के साढ़े नौ बजे से स्टार्ट होगा और यहाँ पे बारह पैंतालीस तक ये एग्जाम चलेगा। उसके बाद सेकंड शिफ्ट में गाइज यहाँ पे देख सकते हैं सेम पे सेम सब्जेक्ट है यानी कि अंग्रेजी का ही है और इसका जो है गाइज यहाँ पे टाइम एग्जाम टाइम है एक पैंतालीस से लेकर के पाँच बजे शाम तक। उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका पांचवा पेपर होगा वो होगा बाईस दो दो हजार बाईस को, पांचवा पांचवें सब्जेक्ट का पेपर होगा जिसमें गाइज आपका यहाँ पे मातृक भाषा का एग्जाम होगा, जिसका time table guys first shift का यहाँ पे साढ़े नौ बजे से दोपहर के बारह पैंतालीस तक दिया जाएगा। उसके बाद गाइज सेकंड शिफ्ट में भी सेम सब्जेक्ट है, यहाँ पे मातृभाषा जो भी आपका होगा उसका एग्जाम होगा। सेकंड शिफ्ट वालों का एक पैंतालीस से स्टार्ट होगा, यहाँ पे पाँच बजे तक उसको यहाँ पे समय दिया गया है शाम तक का। उसके बाद गाइज यहाँ पे देख सकते हैं द्वितीय भाषा का एग्जाम यानी कि वो होगा तेईस दो दो हजार बाईस को, यानी कि फरवरी में तेईस तारीख को आपका एग्जाम होगा, दिन होगा बुधवार और उसका भी गाइज यहाँ पे समय सेम है साढ़े नौ बजे से दोपहर के बारह बजे तक। और उसके बाद द्वितीय पाली यानी कि सेकंड शिफ्ट में भी उसका time table आप यहाँ पे देख सकते हैं दोपहर के एक पैंतालीस से शाम के पाँच बजे तक चलेगा। उसके बाद ऐच्छिक विषय का एग्जाम जो कि चौबीस दो दो हजार बाईस को यानी कि फरवरी में चौबीस तारीख को दिन होगा गुरुवार और उसका समय सीमा गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एग्जाम का टाइम है वो है नौ बजे सुबह से दोपहर के बारह बजे तक। ये फर्स्ट शिफ्ट वालों के लिए है। सेकंड शिफ्ट वालों के लिए ऐच्छिक विषय का जो एग्जाम टाइम है वो है एक पैंतालीस।
दोपहर से शाम साढ़े चार बजे तक, यानी कि चार तीस तक। तो गाइज ये था 10th का time table, यानी कि मैट्रिक एग्जाम का time table. तो गाइज अगर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, यानी कि इस time table को आप डाउनलोड करना चाहते हैं, तो इस time table का pdf link आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप लिंक पे क्लिक करके इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए अब मैं जो है 12th का जो time table है उसे मैं रिवील कर देता हूँ। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं यह है Bihar school examination board Patna Patna. और ये गाइज आप देख सकते हैं प्रोग्राम फॉर इंटरमीडिएट एनुअल। तो गाइज ये जो time table है वो इंटर के स्टूडेंट के लिए है। और गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं एग्जामिनेशन 2022। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं जो जो 12th का पहला पेपर होगा, यानी कि इंटर का जो पहला पेपर होगा उसका डेट यहाँ पे गाइज दिया हुआ है, वो है एक दो दो हज़ार बाईस, यानी कि फरवरी में एक तारीख को, और दिन होगा उस दिन ट्यूसडे। उस दिन यहाँ पे गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला शिफ्ट यानी कि फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम होगा साढ़े नौ बजे सुबह से दोपहर के बारह पैंतालीस तक। उसी तरह से गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं जो सेकंड शिफ्ट का यहाँ पे गाइज एग्जाम होगा वो दोपहर के एक पैंतालीस से शाम के पाँच बजे पाँच बजे तक चलेगा। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे पहला पेपर जो होगा यहाँ पे एक दो दो हज़ार बाईस यानी कि फरवरी में एक तारीख को, और दिन होगा उस दिन ट्यूसडे। उस दिन जो है आई और डॉट है एस सी, मतलब जो इंटर साइंस से कर रहा है, और उसके नीचे में गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं आई ए, मतलब जो इंटर आर्ट से कर रहा है। तो गाइज यहाँ पे साइंस वालों का एग्जाम यहाँ पे फर्स्ट शिफ्ट में मैथ का होगा। और यहाँ पे गाइज आप देख सकते हैं जो आई ए मतलब आर्ट से है उसका भी एग्जाम मैथ का भी हो, मैथ का ही होगा। उसी तरह से गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं सेकेंड शिफ्ट में फरवरी में एक तारीख को जिस भी इंटर कैंडिडेट का एग्जाम सेकेंड शिफ्ट में होगा और वो आर्ट से होगा तो उसका यहाँ पे मैथ नहीं हिंदी का एग्जाम होगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं दो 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 हज़ार बाईस यानी कि फरवरी में दो तारीख को दिन होगा वेडनेसडे, जिसका वेडनेसडे, और यहाँ पे आईएससी यानी कि इंटर साइंस वालों का एग्जाम होगा, जिसका एग्जाम होगा यहाँ पे गाइज फिजिक्स का। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम होगा फिजिक्स का, और सेकंड शिफ्ट वालों का आई ए यानी कि जो भी गाइज यहाँ पे आर्ट्स से है उसका एग्जाम यहाँ पे सेकंड शिफ्ट में इंग्लिश का होगा, और वीओसी में जो भी है उसका यहाँ पे इंग्लिश होगा। उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन दो दो हज़ार बाईस यानी कि फरवरी में तीन तारीख को दिन होगा उस दिन थर्सडे, और साइंस वालों का एग्जाम जो है होगा यहाँ पे फर्स्ट शिफ्ट में केमिस्ट्री का, और उसके बाद सेकंड शिफ्ट वालों में जो आई ए यानी कि गाइस जो आर्ट से है उसका यहाँ पे ज्योग्राफी का एग्जाम होगा, और उसके बाद सेकंड शिफ्ट में जिस भी साइंस वालों का एग्जाम होगा उसका यहाँ पे गाइस केमिस्ट्री का नहीं एग्रीकल्चर का एग्जाम होगा। यानी कि गाइस अगर आप साइंस से है तो गाइस आपका फर्स्ट शिफ्ट में तो केमिस्ट्री हो जाएगा, लेकिन आप साइंस से है तो सेकंड शिफ्ट में अगर आपका पेपर है तो वहाँ पे गाइस आपका यहाँ पे साइंस में केमिस्ट्री नहीं एग्रीकल्चर का पेपर होगा, जो यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं दिया हुआ है।
उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं चार दो दो हज़ार बाईस यानी कि फरवरी में चार तारीख को दिन होगा फ्राइडे। उस दिन गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं आईएससी यानी कि इंटर साइंस और आईकॉम यानी कि कॉमर्स वालों, उस दिन गाइज यहाँ पे साइंस वालों जो इंटर साइंस है उसका यहाँ पे इंग्लिश होगा फर्स्ट शिफ्ट में। और उसके बाद जो आई डॉट कॉम है ये कॉमर्स वाले का, कॉमर्स वालों का यहाँ पे गाइज देख सकते हैं फर्स्ट शिफ्ट में इंग्लिश का ही पेपर होगा। उसी तरह से सेकंड शिफ्ट वालों में आई ए यानी कि जो इंटर आर्ट्स है उसका यहाँ पे हिस्ट्री का पेपर होगा सेकंड शिफ्ट में। और वीओसी से जो भी है उसका यहाँ पे गाइज देख सकते हैं उसका यहाँ पे इलेक्टिव सब्जेक्ट का पेपर यहाँ पे होगा। उसके बाद गाइज उसी तरह से सात दो दो हज़ार बाईस यानी कि फरवरी में सात तारीख को दिन होगा फ्राइडे आईएससी यानी कि इंटर साइंस वालों का जो एग्जाम होगा वो होगा बायोलॉजी का गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं। और सेकंड शिफ्ट में आईए यानी कि जो इंटर आर्ट्स है उसका जो एग्जाम सेकंड शिफ्ट में होगा वो होगा पॉलिटिकल साइंस का। और कॉमर्स वालों का गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं उसका यहाँ पे बिजनेस स्टडीज का यहाँ पे एग्जाम होगा। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं आठ दो दो हज़ार बाईस यानी कि फरवरी में आठ तारीख दो हज़ार बाईस को गाइज यानी कि ट्यूसडे को आईएससी और कॉमर्स का फर्स्ट शिफ्ट में जो होगा दोनों का हिंदी का एग्जाम यहाँ पे होगा। और सेकंड शिफ्ट में इसी डेट को गाइज यहाँ पे आईए यानी कि जो इंटर आर्ट्स है उसका यहाँ पे इकोनॉमिक्स हो जाएगा और जो कॉमर्स से है गाइज यहाँ पे उसका सेकंड शिफ्ट में यहाँ पे इकोनॉमिक्स हो जाएगा। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे डिफरेंट है कि पहले शिफ्ट में जो कॉमर्स से है उसका तो गाइज उसी डेट इसी डेट को गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं हिंदी का पेपर हो रहा है, लेकिन यहाँ पे जिसका भी जिस भी कॉमर्स स्टूडेंट का एग्जाम सेकंड शिफ्ट में होगा उसका हिंदी का पेपर नहीं होगा, इकोनॉमिक्स का पेपर होगा। उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं नौ दो दो हज़ार बाईस यानी कि फरवरी में नौ तारीख 2022 को वेडनेसडे को गाइज एक एग्जाम आपका और होगा। गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एग्जाम उन परीक्षार्थियों के लिए है जिनके द्वारा इन भाषा इन भाषा विषय में से विषय में से एक विषय का चयन अनिवार्य विषय समूह के अंतर्गत किया गया हो। अगर गाइज इसमें से आप किसी भी सब्जेक्ट को चूज किए होंगे तो गाइज उस सब्जेक्ट का जो एग्जाम होगा वो होगा गाइज फरवरी 2022 में 9 तारीख को, दिन होगा वेडनेसडे, फर्स्ट शिफ्ट आईएससी यानी कि ये जो है गाइज इन, आ, इंटर साइंस वालों का है, ये कॉमर्स वालों का है फर्स्ट शिफ्ट में गाइज सब्जेक्ट। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है गाइज यहाँ पे फर्स्ट शिफ्ट में ये ये भी गाइज यहाँ पे देख सकते हैं आर्ट वालों का है और वीओसी वालों का यहाँ पे दिया हुआ है। और उसके बाद इसी तरह से सेकंड शिफ्ट में भी गाइज यहाँ पे जो है साइकोलॉजी का पेपर होगा। जिस भी इंटर आर्ट स्टूडेंट का एग्जाम सेकंड शिफ्ट में नौ दो दो हज़ार बाईस को वेडनेसडे को होगा उसका यहाँ पे सेकंड शिफ्ट में जो एग्जाम होगा साइकोलॉजी का होगा। उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दस दो दो हज़ार दस दो दो हज़ार बाईस को गाइज यानी कि थर्सडे को इंटर आर्ट का यहाँ पे म्यूजिक का पहला शिफ्ट में एग्जाम होगा। उसके बाद वीओसी का गाइज यहाँ पे फाउंडेशन कोर्स का यहाँ पे एग्जाम होगा। उसी डेट को गाइज जिसका भी एग्जाम सेकंड शिफ्ट में होगा और इंटर आर्ट से होगा उसका यहाँ पे गाइज देख सकते हैं होम साइंस दिया हुआ है। उसके बाद वीओसी का यहाँ पे सब्जेक्ट यहाँ पे आप गाइज देख सकते हैं दिया हुआ है। आप सब्जेक्ट कोड से आप पता कर सकते हैं कि आपकी आपका कौन सा सब्जेक्ट का एग्जाम होगा। उसके बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह दो दो हज़ार बाईस को यानी कि फ्राइडे यानी कि गाइज फरवरी में ग्यारह तारीख को फ्राइडे को गाइज यहाँ पे आई ए और वीओसी का यहाँ पे गाइज फर्स्ट शिफ्ट में पेपर दिया हुआ है, यानी कि जो inter arts से है गाइज उसका यहाँ पे साइकोलॉजी का पेपर होगा और जो वीओसी से है गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका सब्जेक्ट कोड के हिसाब, उसका इन सब्जेक्ट कोड के हिसाब से पेपर होगा। उसके बाद गाइज इसी तरह से आप यहाँ पे गाइज देख सकते हैं सेकंड शिफ्ट में भी गाइज यहाँ पे आपका पेपर यहाँ पे दिया हुआ है। इंटर साइंस से हो, कॉमर्स से हो या फिर आर्ट्स से हो, आपका यहाँ पे सब्जेक्ट कोड यहाँ पे गाइज दिया हुआ है। तो इसी तरह से गाइज यहाँ पे पूरा time table दिया हुआ है। इसी तरह से गाइज आप यहाँ पे पूरा time table को आप यहाँ से देख सकते हैं। तो गाइज इस time table को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस time table का मैं pdf link video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूं, तो आप लिंक पे क्लिक करके इस time table को डाउनलोड कर लीजिए। तो गाइस अगर आप एग्जाम से रिलेटेड या फिर time table से रिलेटेड अगर आप डाउट पूछना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई दूंगा, या फिर आप हमसे कॉल पे भी बात कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ गाइज कि आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। गाइज अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह का वीडियो लाते रहता हूँ। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।